स्वयं को स्वस्थ रखने के लिए आयुर्वेद की दृष्टि में 21 मूल मंत्र और कुछ घरेलू आसान उपाय इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ। Welcome to Ankit health club. Ankit health club में आपका स्वागत है मित्रों। हमारे चैनल का एकमात्र उद्देश्य लोगों को आयुर्वेद व अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक बनाना है। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी आपकी तरह इसका लाभ ले सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। नंबर एक, फ्रिज का ठंडा पानी व बर्फ डाला हुआ पानी जीवन में कभी न पिएं और भोजन ग्रहण करने के 35 से 40 मिनट पहले और भोजन ग्रहण करने के 60 से 90 मिनट बाद ही पानी पिएं।
अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक कर दें। अब चलते हैं नंबर दो की तरफ। सुबह जगने के तुरंत बाद सबसे पहले बिना कुल्ला करे दो से तीन गिलास पानी, जो कि हल्का गर्म हो, सुखासन में बैठकर पानी को घूट घूट करके पिएं, यानी कि ऊषापान करें। यह क्रिया प्रतिदिन करें, लगातार करने पर इसका लाभ आपको मिलेगा। नंबर तीन, भोजन करते समय कभी भी पानी का प्रयोग ना करें। यदि हो सके तो सुबह में ताज़ा फल का रस, दोपहर में छाछ और रात्रि में गर्म दूध का सेवन अवश्य करें। नंबर चार, भोजन हमेशा सुखासन में बैठकर करें। भोजन करते समय आपका ध्यान भोजन पर ही हो, अर्थात टेलीविज़न देखते हुए, गाना सुनते हुए या पढ़ते हुए, बातचीत करते हुए भोजन कभी ना करें। नंबर पाँच, हमेशा भोजन या पानी बैठकर ही ग्रहण करें। यदि संभव हो सके तो सुखासन या सिद्धासन में बैठकर ही भोजन करें और पानी ग्रहण करें। खड़े होकर भोजन और पानी ग्रहण नहीं करना चाहिए। नंबर छः, फ्रिज में रखा हुआ भोजन कभी ना करें। फ्रिज से निकाला हुआ भोजन साधारण तापमान में आने के पश्चात ही ग्रहण करें। उसे दोबारा गर्म करके ग्रहण ना करें तो ही अच्छा होगा। नंबर सात, पहले से गूंथ कर रखे हुए आटे की रोटी कभी ना खाएं। हमेशा ताज़े गुथे हुए आटे की रोटी खाएं। नंबर आठ, खाना खाने के तुरंत बाद पेशाब जरूर करें। ऐसा करने से डायबिटीज़ होने की संभावना कम हो जाती है। यह क्रिया हमेशा करें। नंबर नौ, सुबह में पेट भर भोजन करें, जबकि रात में सोते समय हल्का व आधा पेट ही भोजन करें। नंबर दस, मौसम पर आने वाले फल और सब्जियां ही उत्तम हैं, इसलिए बिना मौसम वाली सब्जियों या फलों का प्रयोग ना करें। नंबर ग्यारह, दही के साथ उड़द की दाल ना खाएँ, जैसे दही और उड़द की दाल का बना हुआ भल्ला ना खाएँ या हलवा ना खाएँ। नंबर बारह, रात्रि को सोते समय खीरा, दही या कोई भी वात उत्पन्न करने वाली चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी ना करें। नंबर तेरह, कभी भी घी और शहद का उपयोग एक साथ ना करें, क्योंकि ये दोनों मिलकर शरीर में विष बनाते हैं और बहुत ही हानिकारक होते हैं शरीर के लिए। नंबर चौदह, दूध के साथ नमक या नमक की बनी कोई भी चीज़ ना लें, क्योंकि यह दोनों एक दूसरे के प्रतिकूल प्रभाव डालती हैं, जो शरीर को अत्यधिक नुकसान पहुंचाती हैं। नंबर पंद्रह, रिफाइंड तेल जहर है। आप हमेशा कच्ची गाड़ी का सरसों, तिल का तेल या मूंगफली का तेल ही उपयोग करें और जीवन में हार्ट अटैक या जोड़ों के दर्द से स्वयं को बचाएँ। नंबर सोलह, नमक का अधिक सेवन ना करें। आयोडीन युक्त नमक का ही प्रयोग करें। समुद्री नमक का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। अगर हो सके तो सेंधा नमक या डली वाले नमक का ही प्रयोग करें। नंबर सत्रह, दूध के साथ केवल एक खट्टी चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं जिसका नाम आंवला है। खट्टे आम का प्रयोग दूध के साथ ना करें। केवल मीठे फल का ही दूध के साथ सेवन करें सेक के रूप में। नंबर अट्ठारह, दूध से बनी कोई भी दो चीज़ें एक साथ सेवन ना करें। दूध के साथ कभी भी कोई खट्टी चीज़ का प्रयोग ना करें। ऐसा करने पर आपको हानि पहुंचती है। नंबर उन्नीस, भोजन भूख से कम ही खाएँ। जीने के लिए भोजन करें, ना कि भोजन के लिए जीवित रहें। नंबर बीस, खाने में का प्रयोग करें।
गुड़ या मिश्री।
चीनी के सेवन से बचें। हो सके तो चीनी का प्रयोग ना के बराबर करें, क्योंकि चीनी शुगर का कारक है। नंबर इक्कीस, तला और मसाले युक्त भोजन खाने से बचें। अगर ज़्यादा ही मन है तो सुबह में खाएं, रात को कभी भी मसाले वाली या तली भुनी चीज़ों का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। धन्यवाद। आशा करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि हाँ तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।